Hello everyone, welcome back to your own channel. आज हम करने जा रहे हैं आपकी वर्कशीट नंबर 55 विषय विज्ञान कक्षा 10 हमारी डेट 28 दिसंबर के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज की वर्कशीट में हमारा पार्ट जो हम पढ़ रहे थे विद्युत, उसके अंदर ओम का नियम आज हम पढ़ेंगे, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, आपके एग्जाम में ज़रूर आता है, ठीक है। चलिए शुरू करते हैं। ओम क्या है, देखो ये एक नाम है, एक जर्मन भौतिक वैज्ञानिक थे जॉर्ज साइमन ओम। इन्होंने बताया था धातु के तार में जो प्रवाहित विद्युत धारा है, ठीक है, आई जो करंट है आपका, और इसके जो टर्मिनल के बीच में जो विभवांतर है उसके बीच का संबंध इसने बताया था। आई और वी के बीच का संबंध इन्होंने पता लगाया था। तो विद्युत परिपथ में तापमान समान रहने पर इसके सिरों पर विभवांतर वी इसमें प्रवाहित धारा आई के समानुपाती होता है। मतलब देखो <clears throat> सॉरी, विद्युत परिपथ में क्या होता है, जो तापमान है एक कंडीशन है, तापमान सेम रहना चाहिए। अगर तापमान सेम है तो जो इसके सिरे हैं विभवांतर वी है, जो इसमें जो भी करंट जो फ्लो कर रहा है, आई जो इसमें फ्लो कर रहा है, वो आपस में क्या होंगे, समान अनुपाती होंगे, मतलब वी आई के समान अनुपाती होगा, ठीक है। इसको हम क्या बोलते हैं, ओम का नियम कहते हैं। दूसरे शब्दों में आई है वो क्या है, समान अनुपाती है आई के, ठीक है। तो इसका मतलब क्या होता है कि ये सीधा सीधा इस पर असर डालता है, कुछ भी आपस में इनमें चेंज होता है, करंट बढ़ता है घटता है, कैसा भी होता है, तो ये भी इसके साथ साथ अपनी प्रक्रिया दिखाएगा, घटेगा बढ़ेगा, ठीक है। ये बढ़ रहा है तो ये भी बढ़ेगा, ये घट रहा है तो ये भी घटेगा, ठीक है। इसके समान अनुपाती डायरेक्ट इस पर निर्भर करता है, ठीक है। सो यहाँ पे जब ये समान अनुपाती का अगर मुझे चिन्ह हटाना है, इक्वल टू लगाऊंगी, तो मैं यहाँ पे एक आर है, आर मुझे कांस्टेंट लेना पड़ेगा, जो आर क्या है, तार का प्रतिरोध है। प्रतिरोध क्या होता है, देखो अभी मैं बताती हूँ आपको। एक बार पहले यहाँ पे देखो, ये प्रति परिपथ आरेख यहाँ पे दिया हुआ है, सर्किट डायग्राम आपको दिया हुआ है, जिसमें ये आपका प्रतिरोध है, ठीक है। वी क्या होता है, आपका विभवांतर होता है। ए क्या होता है, जो करंट फ्लो कर रहा है ना, उसकी ऐसा ही मात्रक होता है उसका, है ना। ये क्या है कि है ऑन ऑफ करने का, बैटरीज आपकी सेल्स यहाँ पे लगे हुए हैं। तो यहाँ पे देखो एक ग्राफ आपको दिखाई दे रहा है। इस ग्राफ के अंदर अगर मान लीजिए ये आपका क्या है, ये क्या है आपका करंट है, और ये आपका है वी, ये क्या आपकी विभवांतर है, ठीक है। तो ये क्या आपको दर्शाएगा, ये आपको दर्शाएगा आर, प्रतिरोध दर्शाएगा, ठीक है। ये सारी आई है और नीचे वाली वी है। तो देखो ग्राफ जो है ये रेखा प्रतिरोध के प्रतिरोध मान को दर्शाती है, ठीक है। जो एक्स अक्ष है और ग्राफ के बीच का कोण है, ये जितना ज़्यादा अधिक होगा ना ये कोण, उतना ही ज़्यादा प्रतिरोध ज़्यादा होगा, ठीक है। तो प्रतिरोध है जो वो इस ग्राफ के अंदर, इसमें एक्स अक्ष पे क्या है, विद्युत धारा प्रवाहित हो रही है, और वाई अक्ष पे क्या है, विभवांतर है, और ये क्या है, आर प्रतिरोध है। अब प्रतिरोध होता क्या है, देखो जो प्रतिरोध है वो चालक का गुण है, जिसके कारण चालक प्रवाहित होने वाले आवेशों को के प्रवाह का विरोध करता है। कहने का मतलब है इलेक्ट्रॉन होते हैं ना, विद्युत धारा को प्रवाहित करने के लिए इलेक्ट्रॉन होते हैं, वो चलते हैं उसमें से। ये क्या करता है, उनको रोकता है, करंट को फ्लो करने से, जो धारा है उसको प्रवाहित होने से ये रोकता है। कौन, प्रतिरोध, ठीक है ना।
तो इसका जो एसआई मात्रक का ओम है, इसको हम ग्रीक अक्षर से दिखाते हैं, इससे ये सिंबल है किसका? प्रतिरोध का। तो दिए, मान लो दिए गए तापमान पर आर क्या है, एक स्थिरांक है, कांस्टेंट है ये आर, ठीक है। ओम के नियम के अनुसार क्या है, देखो ओम पहले क्या था, वी था हमारे पास डायरेक्टली प्रोपोर्शनल आई, फिर हमने ये हटाया था साइन, हमारे पास आर आ गया था। तो यहाँ से अगर मैं आर की वैल्यू निकालूँ, I R के साथ मल्टीप्लाई में नीचे जाके डिवाइड हो जाएगा, ठीक है। तो आर इज इक्वल टू क्या है, we by I है, क्लियर। तो यहाँ से R is equal to V by I है, इसके अंदर अगर हम देखें R is equal to V by, अगर किसी चालक के दोनों सिरों के बीच जो विभवांतर है, मान लो ये भी वन वोल्ट है और विद्युत धारा भी वन एम्पियर है, तो जो चालक का प्रतिरोध है ये भी कितना होगा, वन ओम होगा, ठीक है। तो जो एक ओम है वो किसके बराबर है, एक ओम किसके बराबर है, वन वोल्ट बटे में वन एम्पियर के बराबर है, ठीक है। तो विद्युत परिपथ में प्रवर्ती प्रतिरोध या धारा नियंत्रक नामक उपकरण का उपयोग परिपथ में प्रतिरोध को बदलने के लिए किया जाता है। क्या कह रहा है ये, जो भी मान लीजिए आपका जो विद्युत परिपथ है आपका, जो उस मतलब आपने जो पूरा सेटअप बना रखा है उसमें जो प्रतिरोध है या फिर जो धारा नियंत्रक है, ये क्या करता है, मान लो अब प्रवाहित हो रही है, धारा प्रवाहित हो रही है, उसको कम करना है तो हम इसको प्रतिरोध को लगा सकते हैं, तो उसको बैलेंस करने का एक काम तरीके से कर सकता है कि हमारे हिसाब से ये हम उसको रोक सकें, ठीक है ना, उसको बदल सकें, हमें करंट ज़्यादा चाहिए कम चाहिए उसके अकॉर्डिंग, ठीक है। अब देखो, अब आते हैं हमारे प्रश्न उत्तर पे। तो आज की वर्कशीट में ये चार प्रश्न आपको दिए गए हैं, चारों प्रश्नों के हल कर लेते हैं एक बार फटाफट से। पहला प्रश्न है आपका, ओम का नियम लिखिए, प्रतिरोध को परिभाषित कीजिए। ओम क्या होता है और प्रतिरोध क्या होता है ये आपको बताना, ओम का नियम लिखना है आपको। तो सबसे पहले बहुत इंपॉर्टेंट है, ओम का जो नियम है वो ज़रूर आपके एग्जाम में आता ही आता है, तो इसको तो बिल्कुल अच्छे से रट लेना, ठीक है। रटने का वैसे कुछ है नहीं, बहुत ही सिंपल है। V is equal to I R ध्यान रखना है, बस इसको अपनी लैंग्वेज में लिख दो। क्या कह रहा है ये, विद्युत परिपथ में तापमान समान रहने पर, ये शर्त है, ये कंडीशन है, तापमान समान रहना चाहिए, ठीक है। तापमान समान रहने पर इसके सिरों पर विभवांतर V जो है इसमें प्रवाहित धारा I के समान अनुपाती होता है, ठीक है। क्या होता है, इसकी समान अनुपाती होता है, इसको हम क्या बोलते हैं, ओम का नियम कहते हैं। तो दूसरे शब्दों में हम क्या बोल सकते हैं, जो V है समान अनुपाती है I के, ठीक है। तो V is equal to क्या हो गया, I R हो गया, और आर क्या है, तार का प्रतिरोध है, ठीक है। फिर आता है प्रतिरोध को परिभाषित कीजिए। तो देखो जो प्रतिरोध है वो चालक का गुण है जिसके कारण चालक प्रवाहित होने वाले आवेशों के प्रवाह का विरोध करता है। क्या है प्रतिरोध, ये गुण है जिसके कारण क्या करता है, ये धारा को प्रवाहित होने से रोकता है, ठीक है। तो प्रवाहित होने वाले जो आवेश हैं, इलेक्ट्रॉन्स वगैरह हैं, उसके पर, परिवाह का प्रवाह का विरोध करता है, उनको रोकता है, ठीक है। इसका एसआई मात्रक क्या है, ओम है, और इसको हम ग्रीक अक्षर ओम द्वारा जिसको जताया जाता है, ठीक है, दिखाया जाता है। क्लियर हो गया प्रश्न नंबर एक। आगे बढ़ते हैं दूसरे प्रश्न पे। दूसरा प्रश्न क्या है, उपरोक्त ग्राफ और तालिका का प्रयोग करके प्रतिरोधक का सॉरी प्रतिरोधक का प्रतिरोध ज्ञात कीजिए। आर हमें निकालना था। ऊपर जो ग्राफ बनाया गया था ना, देखो देखो एक मिनट, यहाँ पे क्या है, ये आपके पास क्या है, आई है, और ये क्या है आपके पास? वी है। तो या फिर आप टेबल की भी हेल्प ले सकते हो। वी आपको दे रखा है, आई आपको दे रखा है, वी दो है, आई आपके पास ज़ीरो पॉइंट दो है। तो आर क्या होता है? वी बटे आई होता है, है ना। तो आर क्या होगा? वी क्या है आपके पास? दो है, बटे में आई क्या है? ज़ीरो पॉइंट पाँच है, है ना। दो बटे में ज़ीरो पॉइंट पाँच आ गया। तो ऐसी क्वेश्चन में लिखना है, देखो ये हमारा क्वेश्चन है, आर क्या है? वी बटे आई है, वी हमारा दो है, आई हमारा ज़ीरो पॉइंट पाँच है, तो पॉइंट हटा दो, ऊपर आ जाएगा टेन, पाँच से टेन कट गया, टू टू सा क्या होता है? फोर, फोर ओम हमारा क्या हो जाएगा? प्रतिरोध हो जाएगा। ये है हमारा क्वेश्चन नंबर टू का आंसर, बिल्कुल एक लाइन का आंसर था। फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। आपको क्वेश्चन पेपर में कैसा आता है कि स्टेट ओम्स लॉ और उसके साथ में एक न्यूमेरिकल दे दिया जाएगा, ठीक है ना। तो ओम लॉ हो जाएगा दो नंबर का और उसके बाद एक न्यूमेरिकल हो जाएगा दो तीन नंबर का। तो ये फाइव मार्क्स में भी आ सकता है, इंपॉर्टेंट है काफ़ी। चलिए तीसरा प्रश्न है, यदि किसी विद्युत उपकरण का प्रतिरोध पचास ओम है और थ्री पॉइंट टू एम्पियर की धारा प्रवाहित होती है तो विभवांतर ज्ञात करो। तो देखो विद्युत उपकरण का प्रतिरोध आर आपको क्या दिया हुआ है, प्रतिरोध आपको दिया हुआ है पचास, इसके पीछे लगा लो ओम, ठीक है, पचास आपको दिया हुआ है और तीन पॉइंट दो एम्पियर क्या है, आई है, करंट है आपके पास, विद्युत है आई। तो अब विभवांतर निकालना है, वी क्या होता है, V is equal to I R होता है, ये फॉर्मूला हमने अभी भी पढ़ा था। ओम्स लॉ जो होता है, ओम का नियम जो होता है, तो आई की वैल्यू पुट कर दो कितनी है, थ्री पॉइंट टू, are की वैल्यू पुट कर दो कितनी है, पचास है, दोनों दे रखी है आपको क्वेश्चन में, तो तीन पॉइंट दो गुना में पचास कितना होता है, एक सौ साठ वोल्ट हमारा आंसर हो जाएगा। विभवांतर निकालना था, विभवांतर क्या आ गया, एक सौ साठ वोल्ट, ठीक है। एक बार ये जरूर लगा लेना यहाँ पे ओम, क्लियर। ये हो गया आपका प्रश्न नंबर तीन। आगे बढ़ते हैं प्रश्न नंबर चार पे। चौथा प्रश्न क्या है कि किसी विद्युत हीटर के टर्मिनल के बीच विभवांतर साठ वोल्ट है, ठीक है, साठ वोल्ट आपको दिया हुआ विभवांतर और उसमें जो करंट है वो चार एम्पियर की धारा लेता है, ठीक है। तो यदि जो विभवांतर है वो आपका बढ़ जाता है एक सौ बीस वोल्ट बढ़ जाता है, ठीक है, एक सौ बीस वोल्ट बढ़ जाता है, तो हीटर की कितनी विद्युत धारा होगी, आई आपको निकालना है। तो देखो यहाँ पे क्या फ़र्क है, पहले तो आर आई निकालना है, सॉरी हाँ आई निकालना है, V is equal to I R होता है, आई निकालना है मेरे पास तो आर भी नहीं है, तो ये तो निकलेगा ही नहीं आई, है ना। लेकिन इसमें ये साठ वोल्ट दे रखा है, वी आई दे रखा है फोर एम्पियर, तो यहाँ से मैं आर निकाल सकती हूँ। क्या होता है आर, वी बटे आई होता है। अब वी क्या है हमारे पास साठ है, आई क्या है चार है, ठीक है। तो दोनों को डिवाइड किया, कितना आ गया पंद्रह ओम आ गया। तो वी कितना हमारे पास, आर कितना है पंद्रह ओम, ठीक है। नेक्स्ट है V is equal to one twenty volt है और R is equal to fifteen ohm है। तो यहाँ से I is equal to V by R, तो I is equal to V by R में वी क्या है हमारे पास एक सौ बीस वोल्ट है और आर क्या है हमारे पास पंद्रह है। तो पंद्रह से एक सौ बीस हमने क्या कर दिया, इसको कट कर दिया, एट एम्पियर हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है ना। आर हमने क्या किया, पहली जो स्टेटमेंट है उससे आर निकाल लिया, आर निकाल के दूसरे में आर की वैल्यू पुट करके हमने आई निकाल लिया, ठीक है। ये चार क्वेश्चन आज आपकी वर्कशीट में गिवन थे। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गई है। कोई भी डाउट है किसी भी क्वेश्चन में तो कमेंट सेक्शन में आप मुझसे पूछ सकते हैं, और अगर आपको लेक्चर अच्छा लगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, वीडियो को लाइक कर सकते हैं। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, bye bye.